हेलो दोस्तों, Radhika Mobile Repair में आप लोग को स्वागत है। मेरे पास में वीवो का फ़ोन है, ये V5, जो कि इसका एक प्रॉब्लम है। देखिए यही V5 है। जब कहीं भी फ़ोन लगाते हैं तो एंड हो जाता है, तो कहीं भी किसी भी नंबर में लगाते हैं ये एंड कॉल एंड हो जाएगा और नेटवर्क ख़त्म हो जाता है, इमरजेंसी लिख देता है। आप लोगों को दिखाने की कोशिश करते हैं, नेटवर्क भी दिखाएंगे। जैसे कॉल लगाएं, देखिएगा ऊपर में ये यहाँ पर नेटवर्क चला जाएगा और कॉल एंड हो जाएगा। देखिए नेटवर्क चला गया, कुछ देर के बाद फिर नेटवर्क आएगा। इसका समस्या यही है, नेटवर्क नहीं जाना चाहिए। कॉल एंड होता तो बात अलग रहता, पर नेटवर्क चला जाता है। देखिए कॉल एंड हो गया, अभी नहीं गया। अधिकतर कॉल एंड भी होता है और नेटवर्क भी चला जाता है। कभी नेटवर्क चला जाएगा, कॉल एंड हो जाएगा, और कभी कॉल एंड हो जाएगा तो नेटवर्क नहीं जाएगा। ऐसा ही होता है। फ़ोन इधर से आता भी नहीं है और इधर से भी जाता भी नहीं है, उधर से आता भी नहीं है। देखिए नेटवर्क चला गया, कॉल एंड हो गया, और दूसरे का भी कॉल इसमें नहीं आता है, बिजी बताता है कॉल। कोई दूसरा फ़ोन करता है इस फ़ोन में तो बिजी बताता है। इस फ़ोन को भी हार्ड रीसेट भी कर चुके हैं और ऑल सेटिंग भी देख चुके थे, पर सॉल्व नहीं हुआ। तो इसको सबसे पहले मोबाइल को ओपन करते हैं और देखते हैं कहाँ से क्या फॉल्ट है। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए और हमारे जो नए दोस्त देख रहे हैं सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि वीडियो देखने के बाद में भूल जाते हैं। और लाइक सब्सक्राइब कीजिए और ऑल में सेट करके रखिए, ताकि जो भी नए नए वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले आपके पास में नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो चलिए आप लोग देखिए वीडियो। इस ग्रुप को निकाल रहे हैं पहले, क्योंकि आरएफ केबल को भी देखना पड़ेगा, क्योंकि लोड पड़ता है तो भी ऐसा हो सकता है।
सभी सेटिंग कर चुके हैं, वोल्टी वगैरह जो भी रहता है सब सेटिंग, डाटा ऑन, रोमिंग वगैरह जितना भी रहता है सब चेक कर चुके हैं। और इसमें हार्ड रीसेट भी कर दिए थे, लेकिन सॉल्व नहीं हुआ। तो सबसे पहले आरएफ केबल को चेक करते हैं, क्योंकि आरएफ केबल तक कंटिन्यूटी मोड में बीप के साथ में रीडिंग आना चाहिए। सही है, देखिए लाइट देखिए मल्टीमीटर में ठीक है। देखिए दोनों तरफ ठीक है, ग्राउंड भी आ रहा है इसका और पॉजिटिव भी आ रहा है इसका। दोनों साइड चेक किए, प्रॉपर आरएफ केबल सही है। तो सबसे पहले ये कहीं चार्जिंग लगाया था, चार्जिंग जगह लगाया था, कस्टमर बताया है, तो उधर भी देख लेते हैं। हाँ, चार्जिंग जैक तो लगाया हुआ है न्यू। और ये एंटीना टिप्स रहता है, इसको हल्का हल्का उठा देंगे, क्योंकि कभी ये सब भी प्रॉपर टच नहीं करता है तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। और ये चार्जिंग जैक लगाया हुआ है, इसके सामने एक यहाँ पर टूटा हुआ है, देखिए यहाँ पर टूटा हुआ है। तो इसको किसी दूसरे फ़ोन से लगाएंगे, निकाल के यहाँ लगाना पड़ेगा, क्योंकि इसके कारण से भी हो सकता है, क्योंकि फ़ोन करते समय लोड पड़ता है तो एंड हो जाता है या फिर नेटवर्क चला जाता है। देखिए ये जियो का फ़ोन है, इसी से निकालते हैं। देखिए निकाल लिए, अब इसको सोल्डिंग कर देते हैं, बैठा देंगे वहाँ पर जहाँ पर टूटा हुआ था पहले से, रंगा लगा के अच्छी तरह से बैठा दीजिएगा ताकि दोबारा कभी टूटे ना और निकले ना। देखिए यहाँ पर रख के आयरन सिर्फ यहाँ हल्का रख देने से ही बैठ जाएगा, प्रॉपर बैठ जाएगा। देखिए बैठ गया, अच्छी तरह से बैठ गया। सभी जगह गौर से देखना पड़ता है कहाँ से क्या फॉल्ट हो सकता है, ध्यान से देखना पड़ता है, चेक करना पड़ता है। प्रॉब्लम कहीं से भी हो सकता है। और ये चार्जिंग जैक जो लगाया है इसके सामने थोड़ा रगड़ दीजिए और क्लीनिंग कर दीजिए, चिकना हो जाएगा, क्लीनिंग हो जाएगा। और ये चार्जिंग जो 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 जक लगाया है इसके सामने जो रंगा ऊंचा सा दिख रहा है, देखिए ये बहुत ऊंचा है, इसके वजह से भी बैठने साइड प्रॉपर टच नहीं होता होगा एंटीना इसका। इसको आयरन से इसको साफ़ कर देते हैं, निकाल देंगे। देखिए ऊंचा बहुत हो गया है, इतना रंगा नहीं डलना चाहिए। देखिए बहुत सारा ऊंचा है, चारों जगह ऊंचा कर दिया है। अच्छी तरह से क्लीन कर देते हैं। देखिए इसको क्लीन कर दीजिए, फिर थिनर डाल के या पेट्रोल जो भी है आपके पास में। तो चलिए इसको फिट कर देते हैं अच्छी तरह से। आर एफ केबल को भी बैठा देंगे और चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। क्लीन कर लीजिए, कहीं अगर दिखे ड्राई सोल वगैरह तो साफ़ कर दीजिए अच्छी तरह से। देखिए इसी तरह से साफ़ कर दीजिएगा। मोबाइल को ऑन कर देते हैं, मोबाइल तो ऑन ही था। चलिए सिम लगा लिए हैं। अब लगाते हैं फ़ोन, इधर से दोनों तरफ से लगाएंगे, इधर से भी लगाएंगे उधर से भी लगाएंगे। देखिए मिनट चलने लगा, इधर से भी लगाते हैं दूसरे फ़ोन में, तो इधर भी फ़ोन आ गया। देखिए फिर एक बार लगाते हैं, आउटगोइंग करते हैं, देखिए इधर भी आ गया। अब इधर से एक बार लगाते हैं, दोनों तरफ से लगाएंगे, देखिए आ गया। तो इसी तरह से आप लोग काम कीजिएगा दोस्तों। मेरा वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।